हिंदू पौराणिक कथाओं में Kalki की अवधारणा अक्सर कलयुग के अंत से जुड़ी होती है, जो समय के चक्र में चार युगों में से अंतिम और सबसे काला युग है। जबकि रामायण में Kalki की कहानी का स्पष्ट रूप से उल्लेख नहीं किया गया है, ऐसे संदर्भ हैं जो Kalki के आगमन और एक नए युग को लाने में उनकी भूमिका को दर्शाने के लिए तैयार किए जा सकते हैं। रामायण में भगवान राम को भगवान विष्णु के सातवें अवतार के रूप में चित्रित किया गया है, जिनका जन्म त्रेता युग में धार्मिकता को बहाल करने और राक्षस राजा रावण को हराने के लिए हुआ था। उनकी यात्रा बुराई पर अच्छाई की जीत के रूपक के रूप में कार्य करती है। रामायण की घटनाओं के बाद भगवान राम शांति, न्याय और समृद्धि के एक सुनहरे युग की स्थापना करते हैं, जिसे राम राज्य के रूप में जाना जाता है।